नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूटूब चनले स्मास्ट इस्टडी पॉइंट पे तो फाइनली आज का जो मारे सेशन होगा वो होगा जीके जीएस का जो की बीए बीस्टी और बीकॉम के लिए हम लगाता है सेशन चला रहे हैं ठीक है तो यह क् बीए में उसके लिए भी एक अलग सेशन तयार किया जा रहा है साथी साथ में बता दू कि अब बाकि जो जीएस जी के करेंट अफेर्स है वो सेम ही पैटन फालो होता है हाला कि बीस्टी में कई बार क्या होता है कि फिजिस केमेस्टी की जो चीज़े होती है एक आग दो क् हम दाते चलूँगा तो उत्रकंत के जो पहले मुक्य मंत्री थे हाला कि आप से ये पूछ सकता है कि उत्तर पर्देश क्यों Yo यूपी गंतरगत ये पूछ सकता है कि उत्रप्रदेश के पहले मुख्य मंत्री कौन थे जैसे उत्राखंट के पहले कौन थे नित्यानन्द स्वामी इसको आपको बहुत जादा फोकस नहीं करना है निम्मिखित में से कौन सा एक जैव निमनी करणी अपसिस्ट नहीं है है कि जो पारिथेन की ठ्हली है वो करह नें होने वाली चिज ठorf इसको आप कहीं भी लख दी जिये जमीन गंदरगार दीजीये तो यह कभी नेश्ट नहीं होती ठीक है यORA बतानी कोशिश की गई है इसको यह जो है परियरान को बहुत जदर ज्यादा च्hrat ही था आप रसस में से कौन सा पोसकत केले में प्रचुर मातरा में मौजूद होता है तो हाला कि अभी ये question नहीं पूछा गया है इन बनाना विच आफ दे फॉलोविंग इन इस प्रिजेंट दाइएस्ट amount लेकिन इसको जो है इस question को जो है तोड मरोड के दूसरी तरीके से पूछ लिया गया जैसे अभी हम बताएंगे जैसे मैं आपको बता दू कि potassium जो होता है उस potassium मातरा केले में सबसे ज़्यादा होती है ठीक है अगला हमारा है कि एक भौतिक रासी की पहचान करे जो सदिस नहीं है most important question ठीक है बी यसी की paper में बार बार ये question repeated question है और बी ये question महला कि ऐसे question तो अभी नहीं आया है pattern उसको हम देख लेते हैं एक बार तो दूरी जो है वो सदिस रासी नहीं है जबकि विस्थापन बल और त्वरण ये तीनों सदिस रासी है ठीक है vector quantity है अगला हमारा है कि अड़ नगन आखों से ना दिखाई देने वाला बहुत छोटे कड़ होते हैं लेकिन उन्हें किसकी सहायता से देखा जा सकता है electron सूच में दर्शी की सहायता से उनको अड़ों को देखा जा सकता है आप संडी हमारा सही हो जाएगा घूमर इस दर ट्रेजिशन एज वेल एज इंत्यूसियस्टिक फॉल्क डांस आफ मतलब कि जो घूमर है वह कहां का परमपरी के वं उत्साह पूरुक निर्थ है तो देखिए 2018 क्योंकि वहां पर पादमावत उसमें आई थी तो उसमें वह क्रिशन पूछ लिया गया था हो राजस्थान का प्रमुक नित है पारंपरिक नित है शिल्वर क्लॉराइड सूर के प्रकास में क्या कौन सा रंग देता है ये पूछा गया था ब्यस्थी की पेपर में कि सिल्वर क्लॉराइड टर्न्स किसमें परवर्तित हो जाता है तो सिल्वर क्लॉराइड अगर हम सूर for the establishment of socialist pattern of society was commonly referred to as the मतलब समाज के समाजबादी pattern के अस्थापना का वाहन करने वाली दूसरी पंचवर्सी योजना को समान तोर पर क्या खाए दाए basically यहाँ पर बहुत घुमाफिरा के पूछा गया है देखे बी-ेम जो पर पूछा गया था उसमें ये पूछा गया था कि प्रथम पंचवर्सी योजना कब लाई गयी थी ठीक है उसके हेट कौन थे बी-ेम पूछा गया थे मैं बी-े के बाद कर रहा हूँ ठीक है दो question इससे आये थे इसलिए हलाकि दूसरी यहाँ पर ये भी पूछा गया है कि नेली क्रांती किस पंचवर्सी योजना से संबंदी थी या फिर सफेद क्रांती किस पंचवर्सी योजना से संबंदी थी सफेद क्रांती का मतलब क्या होता है ये pattern है ठीक है बी-े का ये pattern है जैसे दूध हो गई नेली क्रांती मतलब मचली हो गई तो उस लिटेट पहली कब आई थी तो 1950-1955 या फिर 1952-1956 इस प्रकार से आपसे आपको दे दिये जाते हैं ठीक है तो जो दूसरी पंच वर्सी योजना थी वो बेसिकली जो थी वो जो है महाला नो बीस योजना के अंतरगात आती है ठीक है इसमें थोड़ा क्वेशन जो है आई थिंक ये क्वेशन नहीं पूछा गया था पैटर्न यहीं सेम ही था जो मैंने भी बताया है लेकिन इतना घुमा फिरा के नहीं पूछा गया था फेन प्लवन भी थी बीसी का पे वेटिंग और वेटिंग आफ और पार्टिकल्स अगला हमारा एक निल्वखित में से किसने मलेशिया उपन 2019 का खिताब जीता है तो लिन डाउन जो है हलाकि इसमें इस टाइप के क्वेशन को आंसर कर पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है इसलिए इसमें बहुत जादा फो उतलावन बल ठीक है उर्जा के वे सुरूत जो बहुत लंबे समय से प्रक्रित में संचीत है और जिन्हें समाथ होने पर सेगरी प्रतियास्थापित नहीं किया जा सकता क्या कहलाते हैं वह कहलाते हैं उर्जा के गैर नवी करणिये सुरूत मतलब कि ऐसे कुछ ऐसे क्या होता है जीव को वापस पेड़ पॉधे जो होते हैं उसके नीचे धब जानी के विजैसे कोले का निर्मान होता है हजारों कई कई साल प्रक्रिया लग जाती है तो एक नवी करणी होता है एक गैर नवी करणी मतलब कि जिसे वापस से उस प्रोसेस के अंतरगत नहीं ला जा सकता है या फिर लाया भी जा सकता है तो कई साल कई हजारों वर्स बाद भी लाया जा सकता है वरतमान में राज सभा के अधिक्तम सदस्य संख्या अधिक्तम यहाँ पे पूछा गया इस बात को आप ध्यान रखेंगे किस मानों अंग का वजन लगभग एक दसमनों चाल की ग्रागराम होता है और प्रती मिनट में 0.85 लिटर रखती से होकर गुजरता है तो आपको पता होगा जब यहाँ पे रखती की बात आ गई है तो मस् थो दो खवेंगे किताब में तो यहाँ पांसो नहीं होगे यह प्रकास से क्वेशन पूछ जाते हैं ठीक है अगला हमारा है कि आधिक्ता मिलेक्तान कितने होते हैं आपको पता होगा अगर आपने लोग 12 जो है साइन साइट से पढ़े होंगे ठीक है तो आपको पता होगा 32 होते हैं तो 288 ठीक है इस प्रकार से 32 जो 288 16 32 इस प्रकार से पोलियो का पहला प्रभाववी टीका किसने most important question कि पोलियो का टीका जो है वो किसने खोजा था ये बीए दौने पूछा गया है बीएशी एक्जाम हाला कि बीकॉम में नहीं पूछा गया लेकिन बीए बीएशी दौने पूछा गया है कि पोलियो का पहला प्रभावी टीका है फिर पोलियो का जो टीका है उसका who prepared the first effective vaccine अगेंड्स पोलियो पतला पोलियो का जब वैक्सिन है वो क यह आई थिंक आपको देखें पूछा किस प्रकास से गया था उसमें पूछा इस प्रकास से गया था कि पोलियो का टीका किसमें खोजा था ठीक है तो जौन इस साल खो जाएगा आपसन जो डी हमारा वो सही हो जाएगा अगला हमारा व्लिशन है की स्ट कि स्रिंखला यानी का गड़ होता है तो जो उमारा कार्बन है वो श्रिंखला मतलाभ से स्रिंखला बनाती है कि यह 200 को पूछा गया था ठीक है अगला हम देख लेते हैं प्रबल आमने के विलियन प्रबल में क्या होता है तो प्रबल आद्धाइच किसका विलियन होता तो हमारा जजतर आयान का विलेन होता है ठीक है अगला हमारा question है कि beta carotene को सरीर द्वारा में परिवतित किया जाता है तो देखिए जो beta carotene होती है is converted into तो beta carotene को सरीर द्वारा परिवतित किसमें किया जाता है तो beta carotene को किसमें परिवतित किया जाता है I think इसका option जो है वो C हो जाएगा option C vitamin A ठीक है तो माफ की जेगा यह विटामी ए ठीक है अगला मारा है कि मनुस्वे में निकट दिश्टी दोस्त मोस्ट इमाटर क्योशन कि देखी यहां पे बी एक पेपर में पूछा गया था दो हजार आइधिंक पंद्रा और दोजार चौदा के पेपर में पूछा गया था कि मनुस्वे में और यह जो केशन है दोजार उन्नीस के प्रस्ट पत्र में जो बी एसी का पेपर हुआ था अभी रिजेंटली उसमें पूछा गया था कि निकट दिश्टी दोस्त दूर में आउतल लेंज का प्रियोग है थिकर दो में व की मात्रा तो उतल लेंज प्रियो में प्रियोग किया जाता है शाल्य कोThe द लेंज को खुछा गया है तो मनें निकल देटी डिव्योसरि dirigat माया कर देखिए मानों में पूछा गया था है कि लेकिन इस बार इसमें पूछी गया है कि चुहे में कितने जोड़ी के गुर्षोत्र होते एक जोड़ी मंद्टकेशन है कि 18-12 कि हम पर सब्सक्रेंगे र्चिंट प्रोटो टाइप विक्सित किया था तो किनों ने पहला इलेक्टान सुचमदर्ती का प्रोटो टाइप विक्सित किया था तो वे थे अंसर रुसका ठीक है आपसन इसको डिय लेगा हला कि पूछा नहीं गया है लेकिन पूछी जैने के संभावना है जल विद्वत सयंत्रों में जल टर्बाइनों का प्योग करके जनरेटर को चलाने के लिए किस उर्जा का दोहन कियाता है यानि हाइड्रो एलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स विच एनरजी टैब्ड यूजिंग वाटर टर्बाइन्स टू ड्राइब जनरेटर तो जो गिरते हुए पानी के उड़जा होती है ूसी को चैनरेटर का चलाने के लिए उप्यों किया जाता है आपको पता होगा तिस प्रकास ते जो पानी गिरती है निचे ऐन्रेटर लगा रहता है तरब्वाइन लगी रहते हैं जो भूमता रहता है इसके बाद वहाँ से क्या होती है, बिल्दी क्रियेट होती है, अगला हमारे यादी किसी जीवाड़ू में दो सिरो पर जो है, फ्लैजेला होता है, तो इसे क्या कहा जाता है, इस लिए इसको जाता ध्यान नहीं देंगे, अस्तर के नियम को किस ने प्रसूत किया था, BAKB में पूछा गया है और BSTB में पूछा गया है आगे पूछे जाने के संभावना 100% है ठीक है तो अश्टक के डियम को किसने प्रस्तूत किया था जान निव लेंडर प्रस्तूत किया था अगला हमारा है कि तीन तत्व बुरान, सिलिकान और जर्मेनियम क्या है ठीक है आपको बताना है तो उपधातू है ठीक है उपधातू क्या है एक बाड़ फिर से देख लेते हैं बुरान, सिलिकान और जर्मेनियम देखे कई बार क्या पूछ ले जाता है जैसे हेलीना की रबरी फ्री आपको आपने याद भी रखा होगा ठीक है यह ब्लॉक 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 है हेलीना की रबरी रबरी सस्ती सस्ती फ्री तो आपको यहाँ पर यह क्या होंगे यह आपके तर आपको याद हो जाएंगे बेटा मांगे कारी स्कूटर इस प्रकास देखिए हाइड्रोजन लीथियम नाइट्रोजन पोटैसियम ठीक है रूबीडियम सीजियम फ्रैंसियम तो इस प्रकास आप लोग याद कर सकते हैं रटने का जो एक प्रॉसेस होता है दियान दख देंगे तक कंसीडर जो आपको यह चीजी इस तरह से पढ़ाई आप डेफिनेटली करेंगे तो आपको वीडियो देखने की या फिर बार बार वो चीज़े रिवाइस करने की जिरुवत नहीं पड़ेगी तो आइधिंक यह आपको समझ माग गया होगा अलाग प्रियों का प्रियों के रहता है अगला हमारा क्यूशन निविखित में से कि इसमें अत्यांत समवेधन सिल समण उपकरण मौजूद होता है जो चमगादर की परास्तरव चीखों को सुन सकता है देखें माफ की जिगा यहां पर बताया क्या गया है जैसे 20 किलो हर्ड्ज से 20 किलो हर्ड्ज से अगर आगे तक है ध्वानी की जो तरंग दैर्द है तो उससे जादा अगर तरंग दैर्द है तो ध्वानी की तो मनुस्य से नहीं सुन सकता एक समान मनुस्य नहीं सुनता जिएगा यहां पर जो चमगादर की आवाज होती है वो 20 किलो हड्ड से ऊपर होती है वहां पर पीछले बार में हमने थोड़ा सा गरवर कर दिये था तो जो चमगादर अगर आवाज निकाले तो 20 किलो हड्ड से ज्यादा आवाज निकालती है जिसको कि एक सामाने मनुस नही जादा देर तक सुन ले तो उसके कान के परदे भी फटने की संभावना रहती तो उस परकार से बताया गया है कुछ का खास प्रकार के जो कीटे जो के रात में जो ही देखते होंगे जो इरिटेट करते हैं तो उनकी जो आवाज की ध्वनी होती ही जो तरंग दैर्द होती है जो वेवलेंथ होता है वो 20 किलो हड्स से उपर होता है अगला हमारा है मोस्ट इवर्टर क्योशन की पानी का का अलग से हम मैट्स का साथ ही में और रिजनिंग का जो बीए का है वो उसको अलग से डिसकुशन कराएंगे तो आपको यह चीज़े वीडियो पसंद आएगा वीडियो पसंद आए तो अपने लाइक कीजिए अपने दुस्ते साथ शेर भी कीजिएगा अगर कोई भी क्व घूमाषट अमाषग वो से लाइक कीजिएग वो इंहाँ ए लाइक कीजिएगा झालग से पार श्वाफजेगार एंपने दो पस्योर मैट मैट इनोंखे भी का बीएज़े वे वाट हैंगा लाइक का नहीं ंहाईग वें आवाँ बीए्बट पसंद दोश्माषग वें